हल्दी हर घर की रसोई में पाई जाती है। देखिए, रसोई में अन्य मसाले भी होते हैं, लेकिन उनमें सबसे महत्वपूर्ण होती है हल्दी, जो कि औषधीय गुणों से भरपूर है। साथ ही हल्दी में दैवीय गुण भी मौजूद होते हैं। हल्दी सेहत को दुरुस्त करने के साथ-साथ आपके जीवन की बाधाओं को भी दूर कर सकती है। भगवान श्री हरि विष्णु और गणपति को हल्दी बेहद प्रिय है। जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar kathayen। मैं हूं आपके साथ rimjhim sharma. तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ, जैसा कि आप समझ ही चुके होंगे, हल्दी से जुड़े हुए कुछ ऐसे उपाय बताने जा रही हूं, कुछ ऐसे ज्योतिषीय उपाय जो आपके जीवन में बहुत बड़े-बड़े बदलाव ला सकते हैं। देखिए, हल्दी का संबंध देवगुरु बृहस्पति से है। हल्दी से संबंधित ये उपाय अगर आप करते हैं, इससे आपके जीवन की बहुत तरह की परेशानियां दूर हो जाती है, नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और बृहस्पति से संबंधित हल्दी के उपायों को करने से जीवन में हर प्रकार से आपको, हर तरफ से आपको सफलता हासिल होती है। तो आइए जानते हैं दस ऐसे प्रभावशाली और अचूक हल्दी के उपाय जो हम सभी बड़ी आसानी से अपना सकते हैं। सबसे पहला उपाय, देव गुरु बृहस्पति और भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए गुरुवार के दिन हल्दी का दान हमें जरूर करना चाहिए। आप किसी भी फॉर्मेट में हल्दी पाउडर दान कर सकते हैं या गांठ वाली हल्दी मिल जाए तो और भी अच्छा है। आपको हल्दी का दान आज जरूर करना चाहिए। इससे गुरु ग्रह मजबूत होता है और जीवन में तमाम तरह की जो परेशानियां होती है, सुख समृद्धि सौभाग्य से जुड़ी हुई, स्वास्थ्य से जुड़ी हुई, वो दूर हो जाती है। खास तौर पर अगर स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हैं तो हल्दी का दान गुरुवार के दिन जरूर कीजिएगा। दूसरा उपाय, देखिए, ऐसी मान्यता है, ऐसा बताया गया है शास्त्रों में कि अगर हल्दी की रेखा बनाई जाए ना कहीं पर, तो उसमें नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं करती। तो ऐसे में घर की बाउंड्री, जो घर की बाहरी दीवार होती है, अगर आपको ऐसा लगता है कि नकारात्मक ऊर्जा का संचार है आपके घर में, आपको ऐसा लगता है कि भूत प्रेत बाधा है, आपको लगता है कि किया कराया करने की कोशिश है, तो आपको अपने घर की बाउंड्री की दीवार पर हर तरफ हल्दी की रेखा, मतलब एक जगह से शुरू करके उसी जगह पर आकर आपको खत्म करनी है। मतलब पूरा एक घेरा आपको हल्दी की रेखा का बनाना है। इससे नकारात्मक ऊर्जा का आपके घर में संचार नहीं होता है। तीसरा उपाय, नहाने के पानी में चुटकी भर हल्दी का चूरा या पाउडर मिलाकर नहाने से शारीरिक के साथ-साथ मानसिक शुद्धता होती है। इस उपाय के करने से आपकी शादी विवाह में जो अड़चने आती है वो दूर हो जाती है। साथ ही जो लोग करियर के लिए करना चाहते हैं वो भी इस उपाय को करें। देखिए, मन में बहुत लोगों के ये सवाल रहता है कि ये तो शादी विवाह का उपाय है, बिल्कुल नहीं।
अगर आप रोजाना अपने नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी मिलाते हैं, अगर रोजाना नहीं मिला सकते तो कम से कम गुरुवार के दिन अगर ऐसा कार्य आप कर लेते हैं इस उपाय को, तो आपके नौकरी में, व्यवसाय में, स्वास्थ्य में, दाम्पत्य जीवन में हर प्रकार से सफलता हासिल होती है। तो इस कार्य को आप कीजिए। चौथा, अगर आपको बुरे सपने आते हैं या कोई भी अज्ञात भय आपको लगता है कि आपको परेशानी हो सकती है, डर हो सकता है, आप किसी भी चीज को शुरू करने से डरते हैं, लोगों से मिलने से डरते हैं, एक अज्ञात भय अगर सताता है तो एक हल्दी की गांठ को मोली जो रक्षा सूत्र होता है ना, उससे बहुत अच्छे से लपेट दें और लपेट करके जैसे हल्दी की गांठ बिल्कुल छिपा दें आप और उसको अपने सिरहाने रखकर सोएं, अपने तकिए में डाल दें आप या अपने तकिए के नीचे रख करके सोएं। ऐसा करने से ये जो भय है या बुरे सपने आपको आते हैं ना, उससे आपको राहत मिल जाती है। तो इस कार्य को आप कर सकते हैं। अब अगला उपाय ये है, विवाह में अगर किसी की भी, लड़का हो या लड़की हो, देरी हो रही है तो ऐसे में आपको क्या करना है, आपको भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के पीछे जहां पर भी लक्ष्मी नारायण आप आपके घर में फोटो है या प्रतिमा है, अगर आपके घर में नहीं है तो आप किसी मंदिर में भी जाकर कर सकते हैं। अगर घर में करते हैं तो ज्यादा अच्छा है, बहुत दिनों तक ये रहेगी। तो हल्दी की एक पुड़िया बना लेनी, आप पाउडर की बना सकते हैं, आप गांठ भी, एक हल्दी की गांठ को आप पीले रंग के एक कागज में उसे अच्छे से बांध दें और उसे माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की फोटो मूर्ति के पीछे छिपा करके रख दें। ऐसा करने से शीघ्र विवाह के योग बनते हैं। ये उपाय दोनों कर सकते हैं, लड़के भी और लड़कियां भी। अगला उपाय, किसी भी शुभ कार्य में सफलता पाने के लिए आपको गणेश जी को आपको हर रोज हल्दी का टीका लगाना चाहिए। उसके बाद जो बची हुई हल्दी है उसे अपने माथे पर भी आपको तिलक लगाना चाहिए और इस तिलक को लगाने के बाद ही आप अपने घर से जिस भी कार्य के लिए निकलते हैं, ऑफिस के लिए निकले, पढ़ाई के लिए निकल रहे हैं, निकलिए, आपके उस कार्य में आपको बहुत सफलता मिलेगी। आपका पूरा दिन देखिएगा बहुत ही शुभता भरा होगा। तो छठा ये उपाय। सातवां, नियमित पूजा में भगवान विष्णु को और माता लक्ष्मी की प्रतिमा के सामने आपको एक चुटकी हल्दी रोज अर्पित करनी है। इससे आपके वैवाहिक जीवन में मधुरता बनी रहती है। ये जो लोग अनमैरिड हैं अगर वो करते हैं तो इससे मनचाहा जीवन साथी मिलता है। विवाह में अगर शादी में किसी की देरी आ रही है, बाधाएं आ रही है, वो भी इससे दूर होती है। अच्छा, ये सारे उपाय, बहुत सारे इसमें उपाय हैं जो आपको नियमित करने हैं। जरूरी नहीं है कि गुरुवार को आप करें, नियमित रूप से हल्दी के इन उपायों को आप अपनाएंगे, आपको फायदा शीघ्र दिखाई देगा।
अगला उपाय, लंबे समय से कहीं कोई पैसा आपका अटका हुआ है, आपको वो व्यक्ति लौटा नहीं रहा है, या फिर जॉब पर हैं, आपने जॉब छोड़ दी, पैसे वहीं पर आपके अटके हुए हैं, दे नहीं रहे ऑफिस वाले, आ, किसी व्यवसाय में पैसे अटक गए हैं, वहां से लौट कर नहीं आ रहे, तो आपको क्या करना है, आपको चावल लेना है और उस चावल को अखंडित चावल साबुत और हल्दी से रंग लेना है। थोड़ा सा जल डाल के हल्दी से रंग लीजिए और लाल रंग के कपड़े में बांध करके आप अपने पर्स में रखिए। देखिए बहुत ज्यादा आपको नहीं करना है, इतना ही बनाना है ये हल्दी से रंगा हुआ चावल कि आप उसको अपने पर्स में रख सकते हैं। इस उपाय को करने से शीघ्र ही जो अटका हुआ आपका पैसा है, धन है, वो आपको मिलना शुरू हो जाएगा। अगला नौवां उपाय जो है बुधवार और गुरुवार के दिन, ये दो दिन नियम बना लीजिए। बहुत सारे उपाय मैंने रोजाना के बताए, ये बुधवार और गुरुवार का उपाय है। आपको भगवान गणेश को, गणपति को हल्दी की एक माला, मतलब हल्दी की गांठों की माला होती है, आप ग्यारह गांठें, इक्कीस गांठें कलावे में, रक्षा सूत्र में, कच्चे धागे में लपेट करके बना लें और उनको अर्पित करें। आप जिस भी कार्य के लिए, जिस भी मनोकामना से हल्दी की गांठों की माला गणपति को अर्पित करते हैं, वो मनोकामना आपकी जरूर पूरी होती है। उस कार्य में जो बाधाएं, रुकावटें आ रही हैं, वो स्वतः दूर हो जाती है और आपका वो कार्य सिद्ध हो जाता है। आखिरी और दसवां हल्दी का जो उपाय है, लाल कपड़े में हल्दी की गांठ को आप एक ले सकते हैं, संख्या पांच, नौ, ग्यारह, आप बांध करके अपनी तिजोरी में रखिए। पहले पूजन स्थल पर रख दीजिए, लक्ष्मी नारायण की प्रतिमा के सामने, फोटो के सामने, और उसके बाद में पूजन करने के बाद में किसी गुरुवार को, किसी भी शुभ दिवस पे, एकादशी पर आप कर सकते हैं, पूर्णिमा की तिथि में कर सकते हैं। आप हल्दी की गांठों को अपनी तिजोरी में जरूर रखिए। ऐसा करने से माता लक्ष्मी आकर्षित होती हैं और ऐसी तिजोरियों में हमेशा धन पैसा भरा रहता है। तो ये दस उपाय हैं जो कि छोटी सी जो आपके घर में रखा हुआ मसाला है, हल्दी है, हल्दी के पाउडर से बहुत सारे उपाय इसमें हो जाएंगे। हल्दी की गांठें देखिए बड़ी आसानी से मिल जाती है, किराने की दुकान में मिल जाएगी, पूजा पाठ की दुकान में मिल जाएगी, वहां से ले आए। इन उपायों को जरूर अपनाएं। देखिएगा ये उपाय ऐसे उपाय है जो आपके भाग्य, आपकी तकदीर को पलट सकते हैं, तो जरूर लेकर आइए, जरूर आजमाइए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, आगे अपने दोस्तों परिजनों तक शेयर जरूर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं, इस तरह की जानकारी आपको भी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के लिए बेल बटन प्रेस कर दें, ताकि जब भी मैं आगे कोई वीडियो शेयर करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता दी, हर हर महादेव।